subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक हार्मोनल टेबलेट के बारे में जानेंगे जो ज़्यादातर महिलाओं में प्रयोग के लिए बनाई जाती है और कई बार इसे पुरुषों को भी दिया जाता है। इस टेबलेट का नाम है letrozole tablet. हालांकि यूट्यूब पर letrozole tablet के बारे में कई सारे वीडियो आपको अवेलेबल मिल जाएंगे, लेकिन यह वीडियो उन सभी से बिल्कुल अलग होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे इस टेबलेट के वास्तविक यूज़ क्या है, क्या इसका classification है, किस तरह से कार्य करती है, साथ ही कितने रुपए में आपको मिल जाती है, क्या साइड इफेक्ट होते हैं और इस टेबलेट को लेने का सही तरीका जिससे बेस्ट रिजल्ट आपको मिले और infertility में इस टेबलेट को किस तरह से लेना चाहिए, ये सभी बातें और इसके अलावा कई अन्य बातें हम जानेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको letrozole tablet के बारे में मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट mohitdadhich और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Letrozole tablet एक aromatase inhibitor क्लास की दवा है जिसे हम antiestrogen दवा भी कहते हैं। यह एस्ट्रोजन के प्रोडक्शन के फाइनल स्टेप को अवरुद्ध करके इसके निर्माण को रोकता है, जो कि महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर के लिए जिम्मेदार है। और जब एस्ट्रोजन का निर्माण नहीं होता है तो ब्रेस्ट कैंसर का जो प्रोग्रेस है वो कम हो जाती है और धीरे धीरे ठीक होने लगता है। अगर बात करें letrozole tablet की स्ट्रेंथ की, तो यह टेबलेट दो अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। Letrozole 2.5 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में तथा letrozole 5 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में। और जैसा आप सभी को पता है, letrozole दवा का जेनरिक नाम है। जब भी हम इसको मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाते हैं तो ये अपने जेनरिक नाम के अलावा कई अन्य नामों से भी अवेलेबल मिल जाता है, जिसे हम दवा के brand name कहते हैं। कुछ पॉपुलर brand name जैसे कि Letoval tablet, Letroz tablet, Femara tablet, Fempro tablet और stimulet tablet, ये कुछ इसके पॉपुलर ब्रांड है। इसके अलावा भी हो सकता है कोई दूसरा ब्रांड आपके एरिया में अवेलेबल हो, क्योंकि जो दवा की brand name रहती है डॉक्टर और एरिया के अकॉर्डिंग अलग अलग रहती है। अगर बात करें इसके प्राइस के बारे में, कितने रुपए में मिल जाती है, तो जो आप साइड में स्क्रीन पे देख पा रहे हैं पिक्चर, यह जो टेबलेट है आपको काफ़ी महंगी मिलती है। पाँच टेबलेट की एक स्ट्रिप पैकिंग आती है, ये दो सौ रुपये से लगाकर सवा दो सौ रुपये में आपको पाँच टेबलेट मिलती है। लेकिन इसकी जो सबसे सस्ती ब्रांड है उसके बारे में आपको बता दूं, वह है Fempro tablet, जो 10 टेबलेट आपको लगभग सत्तर रुपये से अस्सी रुपये मिल जाती है और ये ढाई मिलीग्राम की ही टेबलेट है। जो भी आपको इजीली अवेलेबल हो उसे आप खरीद सकते हैं, जो सस्ती पड़े उसे खरीद सकते हैं। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि सस्ती दवा कम असर करती, महंगी ज़्यादा असर करती है, लेकिन दवा का जो कंटेंट है वो letrozole ही होना चाहिए। अब बढ़ते हैं इसकी यूजेस की तरफ, क्या क्या इसकी यूज होते हैं। जैसा कि वीडियो की शुरुआत में हमने जाना था, यह टेबलेट मुख्य रूप से महिलाओं के ब्रेस्ट कैंसर को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है और वे महिलाएं जो पोस्ट मीनोपॉजल स्थिति में हो, मतलब वो महिलाएं जिनको पीरियड्स नेचुरली आने बंद हो गए और यह स्थिति लगभग 45 की उम्र के बाद में होती है। और इस टेबलेट का प्रयोग सर्जरी के बाद में या सर्जरी के पहले medicine के साथ में भी किया जा सकता है। और यह टेबलेट स्पेशली उन महिलाओं को दी जाती है जिसको पिछले पाँच वर्षों से टेमोक्सिफेन टेबलेट दी जा रही हो।
इसके अगले यूज़ की अगर बात करें तो वह होता है infertility, बांझपन को ठीक करने के लिए। जब यदि कोई महिला प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पा रही हो तो उन्हें ये टेबलेट दी जाती है। और प्रेगनेंसी कंसीव नहीं करने का जो मुख्य कारण रहता है वो एन ओवुलेशन होता है, मतलब जो अंडे बनने की प्रक्रिया है, अंडे की रिलीज होने की प्रक्रिया है, उसमें कुछ बाधा आती है। उस कारण से महिला जब गर्भ धारण नहीं कर पाती तो यह Letrozole tablet महिला को दी जाती है। साथ ही Letrozole के सिमिलर एक और टेबलेट है जो infertility के ट्रीटमेंट में दी जाती है, वो है क्लोमिफेन टेबलेट। अगर इन दोनों का कंपैरिजन किया जाए तो Letrozole tablet क्लोमिफेन tablet के कंपैरिजन में कम साइड इफेक्ट रखती है, इसी कारण से क्लोमिफेन से ज़्यादा इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। साथ ही दोस्तों क्लोमिफेन टेबलेट के बारे में मैंने अलग से वीडियो बनाई, यदि आप पूरी डिटेल में वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इसकी पिक्चर दे दूंगा, वहाँ पर क्लिक करके इसके बारे में आप डिटेल जान पाएंगे। इसके अलावा इस टेबलेट का प्रयोग प्रेगनेंसी टर्मिनेशन के प्री ट्रीटमेंट में दिया जाता है। जैसे आप में से काफ़ी दोस्तों को पता होगा कि महिला को जो प्रेगनेंसी टर्मिनेट करनी होती है, गर्भपात करना होता है, तो उस समय मिफेप्रेस्टोन तथा मिसोप्रोस्टोल के कॉम्बिनेशन का किट दिया जाता है, जिससे कि दो महीने के अंदर अंदर की प्रेगनेंसी टर्मिनेट हो जाती है। कई बार ऐसा देखा गया है कि मिफेप्रेस्टोन जो टेबलेट है उसके द्वारा महिला को कुछ एलर्जी रहती है, कुछ सेंसिटिविटी रहती है, जो उन्हें यह किट नहीं दिया जा सकता है। लेकिन उस स्थिति में डॉक्टर मिफेप्रेस्टोन की जगह Letrozole tablet ऐड करके देते हैं, एक Letrozole tablet और साथ में मिसोप्रोस्टोल की जो टेबलेट है वो दी जाती है। इस तरह से महिला की प्रेगनेंसी टर्मिनेट की जाती है। और इसका जो अगला प्रयोग है वो भी महिला के लिए, वो है एंडोमेट्रियोसिस नाम की बीमारी के ट्रीटमेंट में। इस समय महिला के जो प्रजनन तंत्र है जिसमें ओवेरी, फेलोपियन ट्यूब, यूटेरस ये सभी शामिल है, इनकी आंतरिक लेयर में सूजन आ जाती है, तब भी ये Letrozole tablet डॉक्टर द्वारा दी जाती है। अब बात करते हैं पुरुषों में यह टेबलेट क्यों दी जाती है। पुरुषों में टेबलेट देने का मुख्य कारण होता है पुरुषों में एक बीमारी जिसका नाम है गाइनेकोमेस्टिया। इस बीमारी में पुरुषों के जो स्तन है महिलाओं की तरफ बढ़ने लग जाते हैं और ये ज़्यादातर समस्या देखी गई है टीन एज के लड़कों में। जब यह स्थिति होती है तो उस समय Letrozole tablet teen age के लड़कों को जो पुरुषों को दी जाती है उससे जो गाइनेकोमेस्टिया की अर्ली स्टेज है उसको कंट्रोल किया जाता है। और हो, दोस्तों हो सकता है जो हार्मोनल टेबलेट है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस टेबलेट का प्रयोग किसी अन्य बीमारी में भी ले। बात करें अगर इसके साइड इफेक्ट की, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, तो जो इसके मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को बहुत ज़्यादा पसीना आना, हॉट फ्लैशेस मतलब नाक, कान और चेहरे पर गर्म महसूस होना, थकान रहना, हड्डियों में दर्द रहना, नोजिया महिला को लग सकता है, पेट दर्द होना, बालों का पतला होना, साथ ही हड्डियां कमज़ोर हो जाना, ये कुछ इसके साइड इफेक्ट देखे गए हैं। ये या इसके अलावा भी कोई दूसरे अनवांटेड इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले, जैसे कि दूसरी ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके।
अब बढ़ते हैं इसकी डोज के बारे में, क्या इसकी डोज रहती है और किस तरह से इसको लेना चाहिए जिससे कि बेस्ट रिजल्ट आपको मिले। जो दवा की डोज रहती है वैसे तो पेशेंट की एज और वेट के अकॉर्डिंग होती है, लेकिन यहाँ letrozole tablet की जो डोज है वो हमेशा डिजीज़ के अकॉर्डिंग डिसाइड की जाती है। यदि बात करें ब्रेस्ट कैंसर की महिला को ये डोज कैसे दी जाएगी, तो इस समय Letrozole 2.5 मिलीग्राम की टेबलेट दिन में दो लेने की सलाह दी जाती है और इसे जस्ट खाने के बाद में लिया जाता है। और यह टेबलेट हमेशा लंबे समय तक दी जाती है। और साथ ही जो हमने जाना था कि ये उन्हीं महिलाओं को दी जाती है जिन महिलाओं को टेमोक्सीफेन टेबलेट के पर पाँच साल तक रखा गया है। और अगर बात करें infertility के लिए, बांझपन को ठीक करने के लिए और प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए ये टेबलेट को कैसे दिया जाता है, तो इस समय इस टेबलेट को पीरियड्स के शुरू होने के तीन दिन के बाद में, जब पीरियड का लास्ट दिन होता है उससे पाँच दिन तक दिए जाते हैं। मतलब पीरियड शुरू होने के फर्स्ट दिन से लगाकर सातवें दिन के बीच में यह टेबलेट दी जाएगी, क्योंकि इस समय महिला में अंडे बनने की प्रक्रिया चलती है और यह टेबलेट अंडे बनने की प्रक्रिया तक ही दी जाती है। अंडे बन के अगर बाहर निकल जाते हैं, फिलोपियन ट्यूब में चले जाते हैं, तो उस समय ये टेबलेट कार्य नहीं करती है। इसी कारण से इस टेबलेट को पीरियड के लास्ट दिन से पाँच दिन तक देने की सलाह दी जाती है, उसी समय इसका बेस्ट रिजल्ट मिलता है। और दोस्तों यहाँ पे एक बात ध्यान रखें, इस टेबलेट को प्रेग्नेंट वुमन जो गर्भवती महिला है, साथ ही ब्रेस्ट फीडिंग मदर जो बच्चों को दूध पिलाती माता है, उन दोनों को नहीं दी जा सकती, कुछ नुकसान कर सकती है। और जब आप ये टेबलेट ले रहे हैं, जिस तरह से आपको डॉक्टर ने इंस्ट्रक्शन दिया है, जिस तरह से लेने की सलाह दी, उसी तरह से ले जिससे कि आपको बेस्ट रिजल्ट मिल सके। तो दोस्तों ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी Letrozole tablet के बारे में। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी, सभी डाउट्स आपके क्लियर हुए होंगे और साथ ही वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया जरूर से इसको Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel LEARN ABOUT MEDICINE को subscribe नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जरूर से subscribe कर दो, जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन मिल सके, मैं सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त mohitdadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel LEARN ABOUT MEDICINE। Thank you friends, take care and be careful medicine users.